दोस्तों size here back with another interesting and most important video और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ दस तगड़े Android apps for Android TV Google TV जो भी बोलो, ठीक है? और मैं यहाँ पर एक नई प्लेलिस्ट ऐड कर रहा हूँ अपने चैनल के ऊपर android TV गूगल टीवी करके, जिसके ऊपर आपको सारे के सारे ऐप्स रिगार्डिंग वीडियोस होंगी, पूरे android TV गूगल टीवी से रिगार्डिंग आपको वीडियोस देखने को मिलने वाली, बहुत मज़ा आएगा। आप उस चैनल प्लेलिस्ट को ज़रूर चेकआउट करना, वहाँ पर आपको सारे के सारे वीडियोज़ जो है पूरे android tv से रिलेटेड मिल जाएँगे, ज़रूर चेकआउट करना, बहुत कमाल का प्लेलिस्ट बनाया है। कमाल के वीडियोस आपको उस प्लेलिस्ट के अंदर देखने को मिलेंगे। तो आज की इस वीडियो में जो है मैं आपको 10 तगड़े एंड्रॉयड ऐप्स के बारे में बात करूंगा, जो कि बहुत बेसिक होने वाले हैं और बहुत ही ज़्यादा कमाल के एंड्रॉयड ऐप्स हैं। डेफिनेटली इस वीडियो को एंड तक के देखो, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी है और बहुत काम के भी यहाँ पर मैंने ऐड करके रखे हैं, जिनके बारे में मैं खुल्लम खुल्ला तो नहीं बात कर सकता हूँ, बट आप समझा करो, ओके? तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारे टेलीग्राम ग्रुप और चैनल को ज्वाइन करना। तो चलिए लेट्स बिगिन. सबसे पहले हम बात करते हैं पहले एप्लीकेशन के बारे में। इसका नाम है डाउनलोडर। सिंपली आप प्ले स्टोर में जाके ए एफ टी डाउनलोडर करके सर्च कर लेना, आपको वो एप्लीकेशन दिख जाएगा और आपको सिंपली उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। अब आप बोलोगे क्या भाई ये एकदम नॉर्मल सा एप्लीकेशन क्या है इसके अंदर? बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। रिसेंटली मैंने एक वीडियो बनाया था, जिस वीडियो में मैंने बताया था कि आप जो है जो लाइव टीवी वगैरह होती है उसके लिए क्या करते हो, कोई ना कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हो, कोई साइड लोड करते हो, कोई प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हो। लेकिन कभी आपने सुना है कि आपने कोई भी वेबसाइट की लिंक डाली है और उसके थ्रू आप जो है लाइव चीज़ें देख पा रहे हो, ऐसा कभी देखा है आपने? नहीं ना। उसके रिगार्डिंग वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखा है। ये A F T downloader application आपको इंस्टॉल करना है और उसमें एक लिंक वगैरह डाल के आप जो है कंटेंट जो है देख पाओगे। और ये कैसे करना है, क्या करना है, उससे रिगार्डिंग वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है वीडियो की, ज़रूर चेकआउट करना। बहुत ही कमाल का वीडियो है, कोई भी यहाँ पर दिक्कत नहीं होगी आपको, डेफिनेटली चेकआउट करो। ये पहले एप्लीकेशन का वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, ओके। उसके बाद बात करते हैं सेकंड एप्लीकेशन के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है। ये एक फाइल मैनेजर एप्लीकेशन रहेगा और हर एक टीवी में एक बढ़िया सा फाइल मैनेजर होना चाहिए। अब इस फाइल मैनेजर की क्या खासियत है, इवन मैं इसको अपने एंड्रॉयड फ़ोन के ऊपर भी यूज़ करता हूँ। अब ऐसा क्या फाइल मैनेजर में खासियत है आप सोच रहे होंगे। इसका जो इंटरफेस है बहुत ज़्यादा सिंपल देखने को मिलता है। यहाँ पे आपके फ़ोटोज़ हो गए, वीडियोज़ हो गई, या फिर आपका म्यूज़िक हो गया, ये सारी चीज़ें, या फिर ऐप्स हो गए, स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल अच्छे से क्लीन में बड़े बड़े इसमें दिखता है, कोई ऐड वैड नहीं, बहुत मज़ा आएगा। ये वाला फाइल मैनेजर बहुत कमाल का है, ये वाला भी आपको प्ले स्टोर के ऊपर मिल जाएगा, डेफिनेटली ट्राई करना। बढ़ते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के ऊपर, जिसका नाम है कोडी। अब ये जो एक ओपन सोर्स एप्लीकेशन बोल सकते हो या ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर जो भी बोलो। अब यहाँ पर जो है इसमें कोई एड्स वगैरह देखने को नहीं मिलती है, बट ये जो एप्लीकेशन है ना बहुत ही कमाल का एप्लीकेशन है। अब आप जानती होंगे ना यार कोडी एप्लीकेशन के बारे में। एक्चुअली ये काफ़ी सारे हार्डवेयर डिवाइसेस के लिए अवेलेबल है कोडी, और लिनक्स के लिए या फिर normal most of the devices के लिए अवेलेबल है। तो आप जो है इस कोडी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके इसमें आप जो है रिपोजिटरीज वगैरह ऐड कर सकते हो, इसको वीडियो प्लेयर की तरह यूज़ में ले सकते हो। यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें आप ऐड ऑन कर सकते हो जिसके थ्रू आप जो है बहुत सारे कंटेंट वगैरह एंजॉय कर सकते हो। बहुत ही अच्छा और बढ़िया ये ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, कोई भी यहाँ पे जो है एड्स वगैरह देखने को नहीं मिलती है। काफ़ी अच्छा ये जो है आपको सॉफ्टवेयर देखने को मिलता है। कोडी प्ले स्टोर पर मिलेगा, सर्च करो, इंस्टॉल करो। बाकी के एड ऑन से रिगार्डिंग वीडियोस बना रखे हैं मैंने ऑलरेडी, आपको मिल जाएंगी हमारे android TV गूगल टीवी के प्लेलिस्ट में, ज़रूर चेकआउट करो। बहुत अच्छे वीडियोस बना रखे हैं टीवी से रिगार्डिंग। बढ़ते हैं अगले अगले एप्लीकेशन के ऊपर। जो अगला एप्लीकेशन है ये है हमारा एक फाइल ट्रांसफर एप्लीकेशन, इसका नाम है send file to TV. Normal application है, सिंपल है, फाइल्स को आप सेंड कर सकते हो अपने एंड्रॉयड फ़ोन से अपने android tv के ऊपर। नॉर्मल सी बात है, काम का है, बहुत ज़्यादा काम का है। इसको इंस्टॉल करके रखना बहुत ही बेसिक एप्लीकेशन है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले एप्लीकेशन के ऊपर, इसका नाम है स्मार्ट ट्यूब बीटा। अब ये जो एप्लीकेशन है बहुत ज़्यादा काम का है, मेरी बात ध्यान से सुनना। ये जो एप्लीकेशन है बहुत बहुत ज़्यादा काम का एप्लीकेशन है। अब बोलेंगे भाई बताना कैसे क्या करना है इंस्टॉल वगैरह, इसको आपको जो है साइड लोड करना पड़ेगा, ठीक है। और इस एप्लीकेशन से रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, उस वीडियो को आप देख सकते हो, वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, प्लीज़ इसको तो चेकआउट करना भाई। अगर आप एक Android TV Google TV user हो और अगर आप कुछ भी देखते हो, वीडियोस हो गया कुछ भी देखते हो, अगर आपने ये एप्लीकेशन अभी तक इंस्टॉल करके नहीं रखा अपने android tv या गूगल टीवी के ऊपर, तो भाई क्या करा यार तुम लोगों ने, मतलब नहीं है। सिंपल सी बात बता रहा हूँ, डेफिनेटली ट्राई करना, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है स्मार्ट ट्यूब बीटा। इसके रिगार्डिंग वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मैंने वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर रखा है, आप जाके देख सकते हो वीडियो को, फिर आप समझ जाओगे, ठीक है। ज़्यादा बात नहीं करते हैं, बढ़ते हैं अगले एप्लीकेशन के ऊपर। इसका नाम है जियो टीवी। क्या है? जियो टीवी। और मैं प्लस के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, ये हमारा जियो टीवी एप्लीकेशन, और इस एप्लीकेशन से रिगार्डिंग मैंने काफ़ी सारे वीडियोस बना रखे हैं, आप जानते होंगे यार, चैनल के सब्सक्राइबर हो तो। अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब करो। android tv से रिलेटेड बहुत सारे अच्छे अच्छे एप्लीकेशन हो गया, अच्छे अच्छे कंटेंट से रिलेटेड मैंने वीडियोस बना रखी है। अब ये जो जियो टीवी है इसके रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, जिसकी वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगी, जाके चेकआउट कर सकते हो। काफ़ी बहुत ज़्यादा यूजफुल ये एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के ऊपर, इसका नाम है बटन मैपर। अब ये जो एप्लीकेशन है ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हो सकता है अगर आपको अपने बटन्स को मैप करना है। अब ये मैप मतलब क्या है? मैं मैं ये नहीं यार, ये मैं करना नहीं। फॉर एग्जाम्पल पर्पस, अगर आप वॉल्यूम अप की दबा रहे हो तो ये वॉल्यूम अप क्या काम करता है? वॉल्यूम को बढ़ाने का काम करता है। वॉल्यूम डाउन की क्या काम करता है? वॉल्यूम को डाउन करने का काम करता है। बट अगर मैं चाहूँ इसको मैप कर सकता हूँ। मैप करना मतलब उस की को मैं कुछ और एक्स्ट्रा इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड करने के लिए दे सकता हूँ, उसको एक पर्टिकुलर की के लिए परफॉर्म करा सकता हूँ, पर्टिकुलर चीज़ परफॉर्म करा सकता हूँ। कहने का मतलब है, सिंपल मैं बता रहा हूँ, मैं वॉल्यूम अप बटन दबा रहा हूँ तो वॉल्यूम बढ़ रहा है, लेकिन वॉल्यूम अप बटन को दबा के मैं कुछ और काम भी करना चाहता हूँ तो उसको उस जगह पर रख सकता हूँ। लाइक मैं वॉल्यूम अप बटन दबाता हूँ तो होम पे आ जाना चाहिए, बैक आ जाना चाहिए या फिर कुछ और एप्लीकेशन खुल जाना चाहिए। ऐसे बहुत सारे जो है मैं चीज़ें रख सकता हूँ या फिर म्यूट हो जाना, कुछ भी मतलब हम यहाँ पे मैप कर सकते हैं। मतलब ये वॉल्यूम अप की को चेंज कर रहे हैं और उसके जगह पे कुछ और कर रहे हैं। आप सिर्फ दबाने से नहीं, डबल क्लिक सेट कर सकते हैं। मतलब दो बार दबाऊंगा तो वो एक्शन परफॉर्म होगा, सिंगल टैप दबाऊंगा तो एक्शन परफॉर्म होगा, या फिर मैं उसको दबा के रखूंगा तो एक्शन परफॉर्म होगा। इस तरह से चीज़ों को मैं कर सकता हूँ key mapper, I mean button mapper के थ्रू। प्ले स्टोर पे मिल जाएगा एप्लीकेशन, डेफिनेटली चेकआउट करना, बहुत अच्छा एप्लीकेशन है। नेक्स्ट एप्लीकेशन के ऊपर बढ़ते हैं, इसका नाम है एप्टीट्यूड टीवी। इसको हम मिनी प्ले स्टोर भी बोल सकते हैं। क्यों ऐसा बोल सकते हैं? क्योंकि इसके अंदर आपको काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वाले यहाँ पर आपको ऐप्स देखने को मिल जाती है, इसलिए बोला मैंने mini play store. Mini play store तो बोला है, बट इसके अंदर जो ऐप्स देखने को मिलेगी वो हमारे प्ले स्टोर के ऊपर भी नहीं होती है। कुछ कुछ ऐप्स मतलब ऐसे खतरनाक वाले अच्छे वाले ऐप्स देखने को मिलती है जो कि फ्री टू यूज़ है, ठीक है, और ओपन सोर्स होती है। काफ़ी अच्छे ऐप्स देखने को मिलेंगे एप्टीट्यूड टीवी। इससे रिगार्डिंग भी वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन का लिंक दिया है, डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक है, मैंने ऑलरेडी बना रखा है इस पे वीडियो, बहुत अच्छा वीडियो है, बहुत अच्छा एप्लीकेशन है, डाउनलोड करके इंस्टॉल करके रख लो। बात करते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के ऊपर, और ये जो एप्लीकेशन है इसका नाम है ऑक्टाहाइड वीपीएन।
बैगन।
गाइज ये जो एप्लीकेशन है ये एक वीपीएन एप्लीकेशन है, फ्री वीपीएन है, आराम से यूज़ कर सकते हो, प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, फ्री ऐप है। और इस एप्लीकेशन के यूज़ से आप जो है ऐसा कंटेंट देख सकते हो जो कंटेंट मे बी आपको अवेलेबल है बट आप देख नहीं पा रहे हो कुछ ब्लॉक होने की वजह से या फिर रिस्ट्रिक्शन होने की वजह से। बाकी सब तो आप जानते ही हो, बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। वैसे वैसे तो वीपीएन की ज़रूरत तो होनी नहीं चाहिए टीवी में, पर you know you want, if you want, then you definitely install this um, uh, VPN, which is very useful, you know. Um, what purpose? What is the purpose? Uh, I know you know what is the purpose. Um,
बंद करो हाथ जोड़ के मैं मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ।
लगे रहो। बढ़ते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के ऊपर। अब ये जो एप्लीकेशन है, ये इस एप्लीकेशन का नाम है डिस्पैच। अब ये एप्लीकेशन एक होम का यूआई लॉन्चर जैसा बोल सकते हैं आप इसको। और इस एप्लीकेशन में एक्चुअली क्या है ना, आप इस एप्लीकेशन के ऊपर जो इंटरफेस है, जो यूआई है, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा, बिल्कुल सिस्टमेटिक चीज़ें आपको लगी हुई देखने को मिलेगी और काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है, स्मूथ चलता है इसके ऊपर। तो डेफिनेटली आप इसको जो है ट्राई कर सकते हो, मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है, आप भी ट्राई करके देखो। इसका नाम है डिस्पैच। जैसे ही इंस्टॉल करोगे काफ़ी सिस्टमेटिक चीज़ें मिलेगी। अगर आप गूगल टीवी यूज़ करते हो तो आपको प्ले स्टोर का एप्लीकेशन शो नहीं होता है, तो आपको लेफ्ट में कॉर्नर में आपको प्ले स्टोर का एप्लीकेशन भी शो करने लगेगा, जी टी वी या फिर यूट्यूब वगैरह, बिल्कुल पर्टिकुलरली बिल्कुल ऐसे सिस्टमेटिक चीज़ें रहेंगी, मज़ा आएगा इस एप्लीकेशन के थ्रू, तो आप ट्राई कर सकते हो। ये थे आज के दस तगड़े Android apps for Android TV, Google TV.
और आगे आने वाले वीडियोस भी काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है और बहुत सारे एप्लीकेशंस लेके आऊँगा। ये तो कुछ भी नहीं है। आप अभी जो एप्लीकेशंस आपको बताइए, ये बेसिक एप्लीकेशंस है जो कि आपके टीवी के अंदर पूरे इंस्टॉल्ड होने चाहिए। बहुत ही यूजफुल एप्लीकेशन की लिस्ट बताई मैंने आपको, ये बहुत ज़्यादा यूजफुल है, इनको सारे को सारे इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हो। हर एक एप्लीकेशन यूजफुल वाला है, ठीक है। तो अगले वीडियो में मैं कुछ और बढ़िया से कस्टमाइजेबल एप्लीकेशंस लेके आऊँगा। बस आज के लिए इतना ही। वीडियो अगर पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना, सपोर्ट दिखाते रहो। मैं बहुत सारे वीडियोस आपके लिए अच्छे वाले लेके आऊँगा android TV, गूगल टीवी से रिगार्डिंग, स्मार्ट टीवी से रिगार्डिंग, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो मिलते हैं। लव यू दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।